कि एक काम कर 200 रुपए दे और 50 रुपए खाट ओवर रेक्टिंग गुलाटी मार रहें अब देखो काट रहे हैं टेंशन नहीं लेनेगा आप उन्हें ना दोस्तों नमस्कार मैं सुमिष्ठाकुर आप सभी का स्वागत करता हूं नए ब्लॉग पे तो दोस्तों हमारे साथ है पागल पंती एपजेट तो जानते होंगे विनोद भाई को और क्या नाम है इस्टा सुरज सुरज अगर आप लोगों को में अगर खुन का कमी है तो इनका वीडियो देखे कौमेडी वीडियो पागल पंती अफजेट खुन बढ़ेगा यानि यानि कौमेडी वीडियो है और जिसको जिसको खुन की कमी है ठीक है हांसास के बड़ा देते इनके कौमेडी चैनल है आप लोग इनके चैनल पर जाईए और वीडियो देखिए लेकिन आज हम लोग आये हैं इनके गाउं छिंद गाउं में आये हैं जो करपाउंड शेतर में हैं और हम लोग आज चापड़ा जो हमारा रेडांट है बसतर वो किस तरह से निकालते हैं और कैसे उसका चटनी बनाते वह आप लोगों को दिखाएंगे बने रही है मज़ा आएगा वीडियो पर बने रही है और जो नए है लाइक सब्सक्राइब कीजिए और बने रही है वीडियो पर अब आया लाइन पर दोस्तों हम लोग आ गए हैं इस जंगल में देख सकते हैं आप लोग और दोस्तों देख सकते हैं इधर इधर चापड़ा है पूरा जंगल में पूरा चापड़ा देख सकते हैं पूरा चापड़ा और हम लोग जंगल के और अंदर जा रहे हैं तो बने रही है हमारे साथ और चापड़ा इस तरह से ढूंडते हैं पे चापड़ा गुड़ा उन्हें हम निकालने वाले हैं और आप देख सकते हैं यहां पर विनोद भाई चड़े होये हैं और चापड़ा के घर को नीचे फेक रहे हैं और उसे हमें कठा करेंगे और अचापड़ा है आप लोग देख सकते हैं और अब दूसरे पेड़ पर हम चड़ने वाले हैं और यहां पर भी बहुत बड़े-बड़े घुसले नजर आ रहे हैं चीटियों के जो रेडांट कहलाता है और हमने उन्हें निकाल लिया है और इकठा कर रहे हैं और आप देख रहे होंगे कि यह जित चापड़ा हम लोग निकाल रहे हैं रेडांट वो पूरे हमारे सरी पर भी आ गए हैं और हमें काट रहे हैं देख सकते हैं यह हमारा इस्टेर भाई है इनके उपर भी पूरा चापड़ा फैल चुका है दोस्तों अब मज़ा देखिए अब मज़ा देखिए फड़ा दूर जाते हम लोग मज़ा देखते हैं इनका देखिए चापड़ा निकालना बहुत ही मुश्किल होता है दोस्तों मधुमक्खी जैसे काड़ते हैं वो ऐसे यह भी काड़ते हैं और दोस्तों मैं वीडियो बना रहा हूं लेकिन पूरा इस तरफ ना मेरे भी पूरा चापड़ा रेडांट है देख सकते हैं तो मेरे को भागना पड़ रहा है तुदा चापड़ा मेरे को भी नहीं छोड़े देख सकते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग कितना वह सकते हैं दून भाग गया है अब दूस्तों अभी हम लोग आए हैं विनोध भाई के घर में और यहां पर हम लोग चापड़ा का चटनी बनाने का बताएंगे प्रक्रिया तो विनोध भाई तो जबन रहा है तो चट्नी बनाने के लिए क्या लगता है एब अर चापड़ा का चट्नी फश्ट बार मैं ट्राइग करूंगा तू मैं फश्ट बार मैं ट्राइग करूंगा अभी चट्नी पीस्ट आप और बने रही है वीडियो पर चापडा चटनी इस तरीके से एकदम देशी स्टाइल और मज़ा ली दिए दोस्तों आप लोग भी हम लोग भी टेस्ट कर रहा हूं आप देखो अभी समें बढ़ने में अमभी तो बहुत बढ़िया है यहीं पहली सकाती है। मिर्चीद गहली है। लगा अच्छा है। टेस्टाइट अपहली बंके त्यार हो गें और टेस्ट आपकर पानी आगे वॉस्त क्या वाज्या अधे विश्ता चाहीं। के साथ और मेरा है और शर भी पीएंगे अभी पेज के साथ जापडा चटनी पूरा पसीना निकल गया एक ही बार में